हेलो एवरीवन, मेरा नाम राजीव है और इस जावास्क्रिप्ट सीरीज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कैसे जावास्क्रिप्ट कोड को हम अपने आईडीई यानी कि विजुअल स्टूडियो कोड या एटम या किसी भी और आईडीई में कैसे रन करेंगे एंड then कैसे अपने वेब पेज को रन करके हम आउटपुट देखेंगे। तो सबसे पहले मैंने ऑलरेडी एक टेम्पलेट बना के रखा हुआ है अपने गिटहब पे, आप इसको डाउनलोड कर लो। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो वहां पे जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड कैसे करोगे, कोड पे क्लिक करो और यहाँ पे डाउनलोड जिप, ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। फिर आप अपना डॉक्यूमेंट्स में डाउनलोड, डाउनलोड्स ओपन करो, यहाँ पे ये रहा हमारा जीरो टू हीरो, इसको एक्सट्रैक्ट कर लो। मैं यहीं पे एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। अब इसको हम ओपन कर लेते हैं विजुअल स्टूडियो कोड के साथ। So open with other application Visual Studio Code. So ये हमारा विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन हो गया। इसमें दो फाइल है, दिख रहा होगा। एक है हमारा index.html। Index.html किसी भी नाम के आगे अगर .html लगा हुआ है मतलब वो HTML file है। HTML file क्या होती है? सो, जो भी हम वेबसाइट बनाते हैं, वेबसाइट कैसे बनता है? वेब पेजेस से मिलके। जैसे एक बुक बहुत सारे पेजेस से मिलके बना होता है, उसी तरीके से एक वेबसाइट भी बहुत सारे पेजेस से मिलके बना होता है। जैसे फेसबुक एक वेबसाइट है बट बहुत सारे पेजेस से मिलके बना है। अगर आप किसी यूजर पे क्लिक करोगे यूजर के नाम पे, तो अलग पेज ओपन होगा, राइट? अगर आप किसी दूसरे पेज पे जाते हो, जैसे आप सपोज यूएसए का पेज देखना चाहते हो तो उसका अलग पेज वेब ओपन होगा, राइट? सो बहुत सारे पेजेस से मिलके एक वेबसाइट बनता है और जो एक पर्टिकुलर पेज होता है उसको हम वेब पेज बोलते हैं, राइट? और वेब पेज हम कैसे डिजाइन करते हैं? वेब पेज डिजाइन करने के लिए बेसिकली तीन टेक्नोलॉजी का यूज होता है, जिसमें सबसे पहला है HTML। ऑलरेडी मैं पुराने वीडियोस में बता चुका हूं, अब डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देख सकते हो। मैं शॉर्ट में एक बार बता रहा हूं। HTML कंटेंट के लिए हम यूज करते हैं, राइट? देन उसके बाद हमारा CSS जो कि हम स्टाइलिंग के लिए, प्रेजेंटेशन के लिए यूज करते हैं। एंड देन थर्ड हमारा JS यानी जावास्क्रिप्ट जो कि हम लॉजिक के लिए यूज करते हैं, पेज को डायनेमिक बनाने के लिए। तो CSS और जावास्क्रिप्ट ये दोनों के दोनों HTML file के अंदर एम्बेडेड होते हैं, राइट? HTML कोड के अंदर ही इन दोनों का हम यूज करते हैं। सो, इस सीरीज में हम ऑब्वियस सी बात है CSS HTML की बात नहीं करने वाले हैं, फिर भी मैं HTML पे अलग से कुछ वीडियोस बनाऊंगा आगे, आप उसको देख सकते हो। अभी जावास्क्रिप्ट की बात करते हैं। तो ये हमारा HTML कोड है। अब इसमें हम जावास्क्रिप्ट कोड कहां लिखेंगे, कैसे लिखेंगे?
सो HTML code में आप देख रहे होगे यहाँ पे हेड है जो लाइन नंबर थ्री से शुरू हो रहा है और लाइन नंबर 25 पे खत्म हो रहा है। सो HTML में हर चीज ओपन एंड क्लोज टैग के बीच में होती है। जैसे अगर मैं हेडिंग देना हो तो उसके लिए टैग है h1 open and then h1 close. Close कैसे होगा? तो क्लोज वाले h1 में एक फॉरवर्ड स्लैश होगा, राइट। इसके अब अंदर जो भी लिखोगे आप, हे वर्ल्ड, इसको एक हेडिंग की तरह हमारे वेब पेज पे प्रिंट कर देगा। उसी तरीके से हमारा हेड भी एक टैग है जो देख सकते हो यहाँ पे लाइन नंबर थ्री में ओपन हुआ है, लाइन नंबर 25 पे क्लोज हुआ है, और बॉडी भी एक टैग है जो लाइन नंबर 26 पे ओपन हुआ है, 28 पे क्लोज हुआ है। तो अब इसमें हम JavaScript कोड कहाँ लिखेंगे? JavaScript कोड हम हेड के अंदर लिखेंगे। तो हेड के अंदर स्टाइल के नीचे, राइट, हेड में सबसे नीचे हम लिखेंगे script S C R I P T open and then script close forward slash S C R I P T script close. और अब जो भी JavaScript कोड है ये स्क्रिप्ट ओपन क्लोज के अंदर लिखेंगे। जैसे सपोज आपको ब्राउजर के कंसोल में कुछ प्रिंट करना है तो उसके लिए हम यूज करेंगे कंसोल डॉट लॉग और जो भी कंसोल में प्रिंट करना है, जैसे हमें प्रिंट करना है हेलो वर्ल्ड, राइट। तो इसको सेव कर लेते हैं। अब इस वेब पेज को रन करेंगे। रन करने का दो तरीका है। एक तरीका तो ये है कि यहाँ फोल्डर में जाओ और जीरो टू हीरो जो हमारा फाइल था इसको ओपन करते हैं और यहाँ पे इंडेक्स डॉट एच टी एम एल को हम ओपन कर लेते हैं ब्राउजर में, राइट। सो ये कुछ टाइम ले रहा है, I don't know why. हाँ, ये ओपन हो गया हमारा। और ये आप बोलोगे ग्रीन कलर, ये JavaScript फंडामेंटल लिखा हुआ है, ये सब कहाँ से आ गया? तो ये जो मैंने HTML code already आपको प्रोवाइड किया है, पूरा उसका कोड लिखा हुआ है, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो स्टाइल के अंदर मैंने CSS कोड लिखा है, इसमें मैंने क्या दिया है, बैकग्राउंड में देखो मैंने कलर क्या दिया है, ये सेम कलर शो कर रहा है, राइट। सो ये तो हमारा CSS की वजह से आ रहा है, और जो टेक्स्ट हमारा आ रहा है JavaScript फंडामेंटल पार्ट वन, वो हेडिंग की वजह से H1, वो बॉडी में मैंने लिखा है, राइट। अभी जो स्क्रिप्ट में मैंने कोड लिखा है console dot log hello world, ये कहाँ शो करेगा? तो आप ब्राउजर में राइट क्लिक करो, इंस्पेक्ट पे जाओ और आपको यहाँ पे कंसोल दिखेगा। कंसोल पे क्लिक करो, देखो हेलो वर्ल्ड आ गया। बट इस जैसे अभी हमने वेब पेज को रन किया, इसका नुकसान क्या है? सपोज मैं आ, कुछ और इसमें प्रिंट करता हूं, जैसे कंसोल डॉट लॉग और मैं टेक्स्ट देता हूं how are you, how are you. अब मैं इसको सेव करता हूं, कंट्रोल एस, मैंने सेव कर लिया। ओपन करते हैं ब्राउजर को। अब देखो यहाँ पे आउटपुट नहीं आया है। अब ये आउटपुट दूसरा तब आएगा जब वेब पेज रिफ्रेश होगा, तो इसके लिए मैं रिफ्रेश करना होगा। तो या तो F5 का यूज करो, ये देखो यहाँ पे हमारा आउटपुट आ गया, राइट।
बट हम ज्यादा बेटर तब होता जब हम जैसे ही सेव करें हमारा वेब पेज अपने आप रिफ्रेश हो जाए, हमारा आउटपुट जो नया कोड है वो तुरंत रन कर जाए, नया आउटपुट जनरेट हो जाए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम लाइव सर्वर का यूज करेंगे। अब अगर विजुअल स्टूडियो आप लाइव सर्वर के बारे में नहीं जानते हो तो यहाँ पे एक्सटेंशन पे जाओ और यहाँ पे सर्च करो live server, right, live server आ गया मेरे में <coughs> सॉरी ऑलरेडी ये मेरे में इंस्टॉल है, यहाँ पे डिसेबल दिखा रहा है। आप अगर फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन होगा, इंस्टॉल कर लेना। उसके बाद यहाँ पे HTML page पे क्लिक करो और यहाँ पे देखो ओपन विथ लाइव सर्वर्स, इस पे क्लिक करो। अब ये पेज <coughs> लाइव सर्वर के साथ ओपन हो गया। कंसोल में इंस्पेक्ट करते हैं, ये हम कंसोल में आ गए, हमारा आउटपुट यहाँ पे शो कर रहा है, hey hello world how are you, R की स्पेलिंग बेसिकली गलत है। सो, अब इसका फायदा क्या है, सपोज यहाँ पे मैं एक और कोड कुछ लिखता हूं, जैसे कंसोल डॉट लॉग, मैं देता हूं यहाँ पे four plus six, right, sorry shift plus. अब मैं इसको अगर रन करता हूं और ब्राउजर को ओपन करता हूं, देखो ऑलरेडी यहाँ पे आउटपुट आ चुका है, मैं रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं पड़ता। तो लाइव सर्वर की क्या खूबी है कि जैसे ही यहाँ पे आप सेव करोगे वो नए कोड को तुरंत रन करके वेब पेज पे आउटपुट शो कर देगा, राइट। तो ये तो हो गया हमारा एक तरीका कैसे हम जावास्क्रिप्ट कोड को लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे स्क्रिप्ट टैग के अंदर, स्क्रिप्ट टैग कहाँ लिखेंगे, हेड के अंदर, ठीक है। सो मैंने अभी क्या बताया, पेज को रन करने के दो तरीके हैं, एक डायरेक्ट जो फोल्डर में जाके हम कर सकते हैं, यहाँ से index.html पे डबल क्लिक करो या open with Google Chrome. But इसमें नुकसान क्या है, सेव करेंगे तो अपडेट नहीं होगा। दूसरा हमने लाइव सर्वर बनाया बताया, ठीक है। अब जावास्क्रिप्ट कोड को भी लिखने के दो तरीके हैं, एक तो आप HTML page के अंदर ही लिख सकते हो, जैसे यहाँ पे स्क्रिप्ट ओपन और क्लोज इसके अंदर लिखा है। बट इसका दिक्कत क्या है, ज्यादा बेटर तब होगा जब जावास्क्रिप्ट कोड को हम अलग रखें और HTML कोड को अलग रखें। क्यों? क्योंकि अगर जावास्क्रिप्ट कोड बहुत ज्यादा हुआ, राइट, तो ये पेज बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, क्योंकि एक ही पेज के अंदर हमने HTML भी रखा है, CSS भी रखा है, जावास्क्रिप्ट भी रखा है। तो इसलिए यूजुअली हम करते क्या है कि हम जावास्क्रिप्ट कोड को अलग पेज पे रखते हैं और फिर उसको अपने HTML page में हम एम्बेड कर देते हैं। तो ये कैसे करेंगे, तो इसके लिए यहाँ पे जीरो टू हीरो फोल्डर में एक पेज बनाएंगे, राइट क्लिक न्यू फाइल, और इसका नाम कुछ भी दे सकते हो, मैं देता हूं स्क्रिप्ट, जो यूजुअली सब लोग लेते हैं, डॉट। अब जैसे HTML में डॉट के बाद हम डॉट HTML लगाते हैं, उसी तरह जावास्क्रिप्ट में, इस जावास्क्रिप्ट पेज में पेज का जो भी नाम हो उसके बाद डॉट JS लिखेंगे, राइट, एंटर। ये हमारा जावास्क्रिप्ट फाइल हो गया। अब जो भी जावास्क्रिप्ट कोड लिखना है यहाँ पे लिख दो, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे क्या लिखा था जावास्क्रिप्ट कोड, ये तीन लाइन है, hello world, how are you, इन तीनों को मैं यहां से कट कर लेता हूं और इसको मैं यहां सेव कर देता हूं।
पेस्ट, और इसको सेव कर लेते हैं index.html, और यहां से अभी स्क्रिप्ट टैग हटा देते हैं, राइट। अब हम HTML file को सेव करते हैं। JavaScript 5 ऑलरेडी सेव है। चलते हैं ब्राउजर में, यहाँ देखो कुछ आउटपुट नहीं है। सो, ऐसा क्यों, आउटपुट क्यों नहीं है कुछ? क्योंकि अभी हमारे HTML file को इस JavaScript file के बारे में कुछ पता ही नहीं है। हमें JavaScript file को HTML file में एम्बेड करना होगा, मतलब हमें अपने HTML file को बताना होगा कि एक JavaScript file है जिसको तुम्हें रन करना है। तो कैसे करेंगे? तो उसके लिए अब बॉडी के अंदर, राइट, कहाँ पे? बॉडी के अंदर बिल्कुल नीचे, अभी जब बॉडी में सिर्फ एक ही चीज है h1 tag, उसके नीचे हम लिखेंगे स्क्रिप्ट, अगेन जैसे हमने पहले लिखा था, ओपन एंड क्लोज। और अब यहां पे ध्यान रखना, स्क्रिप्ट के बीच में अब हम नहीं लिख रहे हैं, जो स्क्रिप्ट ओपन है हमारा उसमें स्क्रिप्ट के बाद एंगुलर ब्रैकेट के अंदर ही लिखेंगे SRC, SRC मतलब source, equals to double quotation के अंदर पेज का नाम। तो पेज का नाम क्या है? script.js। अब इसको सेव कर लो, ये हमारा सेव हो गया। अब देखो यहाँ पे ये हमारा आउटपुट आ चुका है, राइट। तो अब जो भी हम JavaScript कोड लिखेंगे, जैसे यहाँ पे स्क्रिप्ट में हम कुछ और भी ऐड करते हैं, जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूं console dot log hey I am from script dot J S। So save करते हैं, वापस ब्राउजर में चलते हैं। अब ये देखो यहाँ पे हमारा आउटपुट आ गया है। सो, आप देख सकते हो कितनी सही चीज है कि यहाँ पे मैंने HTML code को अलग रखा, राइट, और JavaScript कोड को अलग रखा। तो इस सीरीज में आने वाले जितने वीडियोस हैं उसमें मैं JavaScript कोड इसी script.js file में लिखने वाला हूं, और ये जो कोड होगा हमारा, इसका आउटपुट हम कहां देखेंगे? यहां पे वेब पेज के यहां कंसोल में हम सारे आउटपुट देखेंगे, ठीक है। और अभी मैं HTML पे भी कुछ वीडियोस बनाऊंगा जिससे क्लियर हो जाए कि HTML code कैसे काम कर रहा है, राइट। आने वाले वीडियोस में हम HTML का भी मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगा और उस पर बात करूंगा। सो, अगले वीडियो में अब हम JavaScript को स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल बेसिक से देखेंगे कि JavaScript कैसे काम करता है, उसके सिंटैक्स क्या होते हैं, उसमें बहुत सारी चीजें हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे। So thank you for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, एंड अगर वीडियो सही लगा तो फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। Thank you.